तो फ्रेंड हम आज अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर आप देख सकते हैं हम यहाँ पे scholarship के ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस पे आने के बाद यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो हम क्लास नाइन का रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट वाले कॉर्नर में आएंगे आप, इसके नीचे देखिए रजिस्ट्रेशन का बटन मिलेगा, आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेंगे। आप जैसे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको तीन टैब मिलेंगे। पहला जो है एस टी एस सी और जनरल कैटेगरी के लिए है, दूसरा जो है ओबीसी के लिए है, तीसरा माइनॉरिटी के लिए है। तो आपका जो भी कॉस्ट है आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमारा यहाँ पे ओबीसी है, देखिए ओबीसी है तो मैं यहाँ पे ओबीसी वाले में फिल करूँगा। अब फ्रेंड देखिए आपको इसमें ध्यान देना है, क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए जो है प्री मैट्रिक होता है और इलेवन और ट्वेल्व के लिए जो है पोस्ट मैट्रिक इंटरमीडिएट होता है, और यहाँ पे post matric other than intermediate ये जो है हमारा B A, B S C, graduation, post graduation, diploma इन सब के लिए होता है। मतलब नौ दस के लिए प्री मैट्रिक, ग्यारह बारह के लिए पोस्ट मैट्रिक इंटरमीडिएट। तो आपको जिस भी क्लास का करना हो तो आप उसका कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे नौ दस का करेंगे तो यहाँ पे देखिए प्री मैट्रिक वाला ऑप्शन है, तो हम नौ का करेंगे तो यहाँ प्री मैट्रिक पे मैं क्लिक कर दूंगा। आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का पेज हमारे सामने आ गया। तो अब यहाँ पे आपका जो डिस्ट्रिक्ट होगा, आप जिस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते होंगे, जिस डिस्ट्रिक्ट में आपका स्टडी हो रहा होगा, आप उस डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो हमारा देखिए जिला वाले ऑप्शन में यहाँ पे मैं अपना जो है डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लूँगा। देखिए डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेने के बाद फ्रेंड ये अब इस डिस्ट्रिक्ट में जो है आपका जो शिक्षण संस्थान होगा जहाँ से आप स्टडी कर रहे होंगे आप उसको इसमें से सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप जो उसका नाम टाइप भी कर लेंगे या फिर इस लिस्ट से जो है इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड देखिए वर्ग या जाति समूह तीन नंबर कॉलम में यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे अन्य पिछड़ा वर्ग मेरा ओबीसी था तो मेरा यहाँ पे एक ही आ गया, मैं इसको सेलेक्ट करूंगा। इसके बाद फ्रेंड आप देखेंगे धर्म वाला ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से अपना जो है हिंदू धर्म आएगा, मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद छात्र या छात्रा का नाम जैसा उनके आधार कार्ड पर देखिए बताया गया, आधार कार्ड पर अंकित है वैसा नाम आपको सेम नाम इसमें टाइप कर लेना है। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर इसमें फिल करेंगे, मोबाइल नंबर आपका आधार से रजिस्टर होना चाहिए, वही वाला मोबाइल नंबर आप इसमें फिल करेंगे। इसके बाद स्वनिर्मित पासवर्ड, आप एक पासवर्ड बनाएंगे, उस पासवर्ड को यहाँ पे टाइप करेंगे और उसी पासवर्ड को इसमें दोबारा से स्वनिर्मित पासवर्ड कंफर्म करने वाले ऑप्शन में फिल कर लेंगे। इसके बाद एक कैप्चा कोड जैसा शो हो रहा है आपको, सेम कैप्चा कोड आपको यहाँ पे फिल कर देना। अगर आपको कैप्चा कोड नहीं आए तो आपको जो ये वाला बटन मिल रहा है रिफ्रेश करने का, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नया कैप्चा कोड आएगा, आप उसको फिल करके जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर लेंगे।
इसके बाद फ्रेंड आप देखेंगे यहाँ पे जैसे आप उस पर सबमिट करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो चुका है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। अब यहाँ से जो है आप इसी रजिस्ट्रेशन नंबर से अपने फॉर्म को लॉगिन करेंगे और अपने फॉर्म को जो है फिल करेंगे। आप इसको प्रिंट कर लेंगे, आप प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको जो है सेव एज पीडीएफ कर लेंगे, या फिर आप अगर मोबाइल फोन से करें तो स्क्रीनशॉट लेकर के इसको रख लेंगे। तो हम यहाँ पे इसको जो है सेव कर लेंगे। फ्रेंड प्रिंट कर लेने के बाद आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आप होम बटन पे क्लिक करेंगे और आप इसके होम पेज पर आ जाएंगे।
अब इस पे आने के बाद फ्रेंड देखेंगे आप, अब यहाँ पे आप फिर से स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे आएंगे। यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम पे रजिस्ट्रेशन अभी किए थे, तो अब हमें क्या करना, हमारा रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अब हम जो है fresh लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। देखिए मैंने fresh लॉगिन पे क्लिक किया, इसके बाद देखिए आपके सामने इधर चार ऑप्शन आएंगे। तो हमारा प्री मैट्रिक स्टूडेंट लॉगिन था, हम यहाँ पे प्री मैट्रिक स्टूडेंट लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। फ्रेंड इस पे क्लिक करने के बाद देखिए आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन संख्या 2023 और 24, अभी हमने जो फॉर्म फिल किया उसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला हमें, उस रजिस्ट्रेशन नंबर को आप यहाँ पे फिल करेंगे और जो मोबाइल नंबर आपने डाला तो उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल कर लेंगे। इसके बाद अपना पासवर्ड या वेरिफिकेशन कोड, आप जो पासवर्ड बनाए थे उस पासवर्ड को इसमें टाइप करेंगे और ये जो कैप्चा कोड है सेम कैप्चा कोड इसमें फिल करके सबमिट बटन पे क्लिक कर लेंगे।
इसके बाद फ्रेंड आप देखेंगे यहाँ पे हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, जो कि यहाँ से रजिस्ट्रेशन स्लिप हम प्रिंट कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको करके दिखाया। अब इसके बाद देखिए डिजी लॉकर से सत्यापन करें। अब आपको जो है डिजी लॉकर एप्लीकेशन जो होता है, डिजी लॉकर पे आपका जो डाटा होता है उससे जो है इसको वेरीफाई करना होगा। तो हम यहाँ पे डिजी लॉकर से सत्यापन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा, click here for DigiLocker verification. आप सिंपली इस पे क्लिक करेंगे एंड इस पे क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। आप एक कैप्चा फिल करेंगे, यहाँ पे कंसेंट देंगे, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके इस नंबर पर एक ओटीपी आएगा, आप उस ओटीपी को फिल कर लेंगे। फ्रेंड देखिए हमारे नंबर पर ओटीपी आ गया। अब उस ओटीपी का आप इस वाले बॉक्स में टाइप करेंगे और यहाँ पे ये जैसा कैप्चा कोड आपके सामने आया सेम कैप्चा कोड इसमें फिल करके इसको एक्सेप्ट करके सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड आप जैसे सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे अब हमें एक एक्सटर्नल वेबसाइट पर रीडायरेक्ट किया जाएगा, तो हम यहाँ पे ओके पे क्लिक कर लेंगे। आप जैसे ओके पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा डिजी लॉकर के लिए। अब यहाँ पे अगर आपका डिजी लॉकर अकाउंट तो होगा नहीं, अगर होगा तो बात सही है, अगर नहीं होगा तो मैं आपको बताता हूँ किस तरह से आप डिजी लॉकर अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको क्रिएट ही कर लेना है। तो यहाँ पे नीचे देखेंगे साइन अप का बटन मिलेगा, आपको साइन अप वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना आधार नंबर यहाँ पे फिल करेंगे एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेंगे। फ्रेंड आप जैसे ही नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं आपके इस नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, आप उस ओटीपी को इसमें फिल करेंगे और यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड देखेंगे आप, आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे आपको एक सिक्स डिजिट का पिन जनरेट करना होगा कि जब आप लॉगिन करेंगे तो ये पिन आप उसमें फिल करेंगे। तो आप यहाँ से कोई भी एक जो है छह नंबर का पिन जनरेट करके डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा, तो आप यहाँ से सेलेक्ट ऑल वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से नीचे आएंगे और आपको बस अलाउ वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड देखिए आपके आधार कार्ड में से आपका डाटा यहाँ पे फेच होकर के आ जाएगा। आप बस यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे और वेरीफाई डिटेल वाले ऑप्शन पे नीचे क्लिक कर लेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा डिजी लॉकर से सत्यापन ये वाला भी ऑप्शन ग्रीन हो चुका है। अब हमें जो है छात्रवृत्ति हेतु आवेदन पत्र भरे इस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से हम जो है अपना फॉर्म कंप्लीटली फिल करेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं पंजीकरण विवरण में हमने जो रजिस्ट्रेशन किया था वो हमारी डिटेल हमारे सामने आ जाएगी। आप पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे और सेकेंड नंबर में देखेंगे व्यक्तिगत विवरण, बैंक विवरण और अन्य विवरण। इन सब में आपको जो है बेसिक सी डिटेल फिल करनी होगी। तो आप देख सकते हैं व्यक्तिगत विवरण में विगत स्कूल का नाम, आप पिछली कक्षा में जिस भी स्कूल में पढ़ते तो उस स्कूल का नाम डालेंगे। हमारा नाइन्थ क्लास का है तो हम जब एट में जिस भी क्लास से पास किए थे उस स्कूल का नाम डालेंगे। और यहाँ पे अगर आपका इलेवंथ का होगा तो आप यहाँ पर टेंथ वाला डालेंगे, और अगर आपका ट्वेल्व का हो तो आप इलेवन का डालेंगे, मतलब पिछली कक्षा का आप यहाँ पे स्कूल का नाम डाल देंगे। इसके बाद पिछली कक्षा में आप पास थे या फेल थे यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। पिछली कक्षा का पूर्णांक कितना था उसमें से आप कितना नंबर पाए थे यहाँ पे डालेंगे। कक्षा जिसमें अध्ययनरत, मतलब अभी के समय आप कौन सी कक्षा में पढ़ रहे हैं, मतलब नौ में या दस में, तो हमारा नौ का है तो हम नौ का फिल करेंगे। और फ्रेंड इसमें क्या हो सकता है कि अगर आप स्कॉलरशिप का फॉर्म नौ में नहीं फिल किए थे, डायरेक्ट आप दस में है तो दस का फिल करें तो आपको फ्रेश फॉर्म ही फिल करना होगा, तो आप यहाँ पर टेन सेलेक्ट कर सकते हैं। हमारे यहाँ पे नाइन्थ रहेगा। इसके बाद कक्षा में प्रवेश तिथि, मतलब आप क्लास नाइन्थ मतलब जिस क्लास में भी आप पढ़ रहे हैं उसमें जो है आप कब एडमिशन लिए थे उसकी यहाँ पे डेट आप डाल देंगे। और यहाँ पे बोर्ड का पंजीयन क्रमांक आप डालना चाहते हैं स्कूल से मांग कर खुद डाल सकते हैं। बाकी बोर्ड का नाम यहाँ पे अपना जो है यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड आपका जो भी है उसको आप सिलेक्ट करेंगे, हमारा यूपी बोर्ड है। और देखिए ट्रांसफर सर्टिफिकेट नंबर और ट्रांसफर सर्टिफिकेट का दिनांक अगर आपके पास है तो आप इसको यहाँ पे फिल कर लेंगे अपने स्कूल कॉलेज से पूछ करके। और यहाँ पे देखिए पिन से पिन कोड, यहाँ अपने एरिया का पिन कोड डालेंगे। यहाँ पे आपका ईमेल आईडी फिल कर देंगे कोई आप, और यहाँ पे माता का नाम डालेंगे। यहाँ पे कक्षा आठ उत्तीर्ण हुआ, हमारा नौ का है तो कक्षा आठ में आप जो है किस ईयर में क्वालिफाई किए थे आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद विद्यालय का नाम, आप कक्षा आठ किस विद्यालय से पास किए थे उस विद्यालय का नाम यहाँ पे डाल देंगे। यानी कि गत वर्ष, देखिए पिछला वर्ष जो डिटेल आप यहाँ पे फिल करेंगे वही डिटेल इसमें मांगा जा रहा है। यहाँ पे ईयर सेलेक्ट करने के बाद विद्यालय का नाम डालेंगे। अब देखिए नीचे लिखा भी है क्लास आठ में अध्ययन करने वाले विद्यालय का नाम। इसके बाद यहाँ पे देखिए बैंक का नाम, इसमें आएंगे आप, आपका जो भी बैंक होगा आप इसमें से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे जैसे बैंक सेलेक्ट करेंगे, जनपद यहाँ सेलेक्ट करेंगे, आपका किस डिस्ट्रिक्ट में ये बैंक है आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद इस डिस्ट्रिक्ट में कौन सा ब्रांच है आप यहाँ से अपना ब्रांच भी सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अपना यहाँ पे नाम डालेंगे जैसा आपका बैंक अकाउंट में है, और यहाँ पे बैंक एफएससी कोड डालेंगे। और यहाँ पे छात्र या छात्रा का खाता संख्या नंबर होगा, आप यहाँ पे खाता नंबर भी फिल कर लेंगे। इसके बाद खाता नंबर इसमें दोबारा से फिल करेंगे और यहाँ पे अन्य विवरण में देखेंगे इस कैप्चा कोड को फिल करके और यहाँ पे इसको टिक करेंगे और सबमिट बटन पे क्लिक कर लेंगे। फ्रेंड आप जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं आपका आवेदन पत्र सफलतापूर्वक भरा दिया गया है। और यहाँ पे आप फिर से होम बटन पे क्लिक करेंगे या फिर यहाँ पे आप फिर से होम बटन पे क्लिक कर लेंगे। अब देखेंगे आप यहाँ पे हमारा ये वाला भी स्टेप कंप्लीट हो गया। आप यहाँ से आवेदन पत्र को संशोधित करें। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपने अभी जो फिल किया था उसमें अगर आपका कोई करेक्शन है तो आप उसको अभी भी कर सकते हैं। तो हम जो देखिए एक बार इस पर क्लिक करके उसको चेक कर लेंगे, हमारा सब सही रहेगा तो हम यहाँ बस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे बढ़ जाएंगे। तो हम देखिए यहाँ पे आय एवं जाति प्रमाणीकरण हेतु अब इस पर हम क्लिक कर देंगे और यहाँ से अपना आय और जाति का जो है डिटेल इसमें हम फिल करेंगे। आप देख सकते हैं हमारे सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे आय प्रमाण पत्र आवेदन फॉर्म संख्या और यहाँ पे आय प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या।
आपके आय प्रमाण पत्र पर हो जाएगा। जो ऊपर वाला होगा आपको इसमें फिल करना है और प्रमाण पत्र जो नीचे वाला अंक होगा इसमें फिल करके कैप्चा कोड फिल करके गेट डाटा पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप जैसे गेट डाटा पे क्लिक करेंगे आपके यहाँ पे इस नंबर से आपका डिटेल यहाँ पे फेच होकर के आ जाएगा। आप इसको मिला लेंगे और यहाँ पे वेरीफाई इनकम डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं ई डिस्ट्रिक्ट डाटा से आय प्रमाण संख्या मिलान सफल, मतलब हमारा यहाँ पे आय जो है सफल हो गया है। अब यहाँ पे हमें जाति प्रमाण पत्र इसी तरह से उसका फॉर्म नंबर यहाँ फिल करेंगे, आवेदन संख्या और यहाँ पे इसका क्रमांक नंबर फिल करेंगे और जाति में आपका उपजाति यानी सब कास्ट क्या था आप इसमें से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कैप्चा कोड फिल करके गेट डाटा पर क्लिक करेंगे, आपका वहाँ पे डिटेल आ जाएगा और आप फिर से वेरीफाई करेंगे। आप इसी तरह जैसे आया आपका यहाँ पे सफल हो गया मिलान, इसी तरह से आपका जाति भी सफल हो जाएगा। आप देख सकते हैं जैसे हमने अपना जाति प्रमाण पत्र का डिटेल फिल किया और देखिए यहाँ पे डाटा हमारा सब आ गया है। आप यहाँ पे बस वेरीफाई कास्ट डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका जो है कास्ट भी देखिए वेरीफाई हो गया, हमारा ए वाला ऑप्शन जो है ग्रीन हो चुका है। अब फ्रेंड यहाँ पे देखिए प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डाले। अब आपके आधार कार्ड में आपका जो नाम डेट ऑफ बर्थ होगा अब उसको यहाँ पे फेच किया जाएगा। आप यहाँ इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन डिटेल आ जाएगा, यहाँ पे आपका नाम आएगा, अंदाज आपकी जन्म तिथि आ जाएगी। अब जो है आप जो फॉर्म फिल किए हैं उसमें आपका नाम और जन्म तिथि जो है बिल्कुल आधार के हिसाब से होना चाहिए। मैंने आपको रजिस्ट्रेशन करते समय दिखाया था। तो अब यहाँ पे देखिए आधार जनसांख्यिकी प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डालें। इस बॉक्स में अपना आधार नंबर डालेंगे और इस बॉक्स में भी आधार नंबर दोबारा से डाल के I accept वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कैप्चा कोड फिल करेंगे, वेरीफाई आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके आधार यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा अगर डिटेल आपकी सब सही रहेगी तो। तो हम इसको आधार वेरीफाई करके दिखाते हैं। फ्रेंड आप देख सकते हैं जैसे हमने अपना आधार नंबर डाल के वेरीफाई पे क्लिक किया, देखिए प्रमाणीकरण सफल वाला ऑप्शन हमारे सामने इस तरह से आ गया है। अब आपको क्या करना है, आप फिर से यहाँ पे होम बटन पे क्लिक कर लेंगे। आप जैसे होम बटन पे क्लिक करेंगे फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए हमारा ए वाला स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। और मैं आपको एक बात यहाँ पे बता दूं फ्रेंड कि आप जब प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर वाला इस वाले ऑप्शन को अपना आधार नंबर डाल के फेच कर लेंगे, क्लास नाइन्थ और टेंथ में तो ये नहीं हो रहा है, लेकिन अगर आप इलेवन या ट्वेल्थ का फिल करेंगे तो ऑटोमेटिक आपका डिटेल वेरीफाई होने के बाद आपका जो है ओटीपी के थ्रू भी होगा। तो आपके इस नंबर पर ओटीपी भी जाएगा जो आधार से आपका रजिस्टर होगा, तब जो आपका ये वाला स्टेप कंप्लीट होगा। इसके बाद देखिए एनपीसीआई सत्यापन हेतु हमारा ये भी ऑटोमेटिक हो चुका है, क्योंकि हमारा जो है बैंक अकाउंट हमारे आधार कार्ड से सीडिंग उसका सही से किया गया है। अगर आपका यहाँ पे आधार सीडिंग npci नहीं हुआ होगा तो आपका ये वाला ऑप्शन यहीं पे रुक जाएगा, आपको उसको वेट करना होगा, उसको सही कराना होगा। देखिए फ्रेंड हमारा सारा स्टेप कंप्लीट हो गया। अभी भी जो है फॉर्म को अगर आपको संशोधन करना तो आप यहाँ पे संशोधन कर सकते हैं। और नीचे देखेंगे जांच हेतु आवेदन प्रिंट करें, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है अपना एप्लीकेशन प्रिंट कर सकते हैं उसको चेक करने के लिए। तो हम इसको प्रिंट करेंगे, देख सकते हैं आप हमारे सामने इस तरह से पूरा फॉर्म आ गया है जिससे हम फिल उसको किए थे।
हम के प्रिंट दिस पेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसके कॉपी को प्रिंट कर लेंगे। तो हम यहाँ पे इसको जो है सेव करके रख लेते हैं, कस्टमर को दे देंगे, स्टूडेंट को, वो जो है इसको चेक कर लेगा। अगर सब सही रहेगा तो हम डायरेक्ट फॉर्म का फाइनल प्रिंट निकालेंगे। अगर कोई करेक्शन करना हुआ तो हम जो इसको करेक्शन करके उसको प्रोवाइड कराएंगे। इसके बाद फ्रेंड आप देखेंगे हम यहाँ पे बैक टू होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करके होम पेज पे फिर से बैक हो जाएंगे। और देखिए हमने जांच वाला प्रिंट कर लिया। और इसके बाद अगर आपका जांच करने के बाद अगर आपका कोई भी करेक्शन रह जाता है, जैसे हमने जांच पे क्लिक किया, जांच वाला प्रिंट आउट हम दे देंगे, स्टूडेंट चेक करा के लाएगा। अगर उसको लगता है कि हमारा कुछ इसमें डिटेल मिसमैच है तो आप उसको फिर से सही करेंगे। देखिए सही करने के लिए आवेदन पत्र को संशोधित करने वाले ऑप्शन पे जाएंगे आप, उस डिटेल को सही कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ लास्ट में आएंगे, संस्था में जमा करने हेतु आवेदन प्रिंट करें, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और अपना फाइनल प्रिंट प्रिंट करके स्टूडेंट को प्रोवाइड कर देंगे और उसको सबमिट कर देगा। आपका फाइनल प्रिंट ही मेन प्रिंट होगा। एक बार आप देखिए संस्था में जमा करने हैं तो मतलब फाइनल सबमिट कर देंगे तो आप दोबारा से उसको करेक्शन नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे उसको चेक स्लिप निकाल लेंगे और उसको चेक करवा लेंगे। अगर आपका सब सही रहेगा आप इजीली जो है लास्ट वाले ऑप्शन क्लिक करके फाइनल प्रिंट दे सकते हैं। अगर आपका कुछ करेक्शन करना हो तो आप यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं। अगर आप इसी समय इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे फ्रेंड तो आपका फॉर्म लॉक हो जाएगा। अगर आपका उसमें कुछ गलती रहेगा तो आप उसको दोबारा से करेक्शन नहीं कर पाएंगे। जब करेक्शन डेट आएगा तभी आप कर सकते हैं। तो आपको कोई गलती नहीं करनी है। आप एक दिन दो दिन बाद ही फॉर्म को कंप्लीटली सबमिट कीजिए, लेकिन जो है सही और बिल्कुल अच्छे से उसको सबमिट करें। सो फ्रेंड आशा करते हैं वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपका इसमें कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी क्वेश्चन है फ्रेंड, आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। सो फ्रेंड मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।